जय हिंद दोस्तों। तो हम लोग देख रहे थे polity question, जो कि ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये वीडियो का पार्ट फाइव है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। देखिए, पहला क्वेश्चन है कि लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करता है लोकसभा का सदस्य ही करते हैं। कौन करते हैं? लोकसभा के सदस्य ही लोकसभा के लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा अध्यक्ष अपना त्याग पत्र किसे देता है? तो ये अपना त्याग पत्र देता है लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। किसे देता है त्याग पत्र? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं कि निर्णायक मत देने का अधिकार किसको है? तो ये निर्णायक मत देने का अधिकार है लोकसभा अध्यक्ष को। किसे है? लोकसभा अध्यक्ष को है। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा का सचिवालय किससे नियंत्रित होता है? तो ये नियंत्रित होता है लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा। किसके द्वारा? लोकसभा के अध्यक्ष के द्वारा होती है। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो ये कौन करता है? लोकसभा के अध्यक्ष करते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में कौन प्रमाणित करता है? तो ये करता है लोकसभा अध्यक्ष करता है। कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष करता है। अगला क्वेश्चन है, किस समिति का पदेन सब अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? क्वेश्चन पूछा किस समिति का पदेन अध्यक्ष लोकसभा अध्यक्ष होता है? तो वो तो वो होता है नियम समिति का। किसका? नियम समिति का। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा महासचिव की नियुक्ति कौन करता है? तो वो करता है लोकसभा स्पीकर करता है। कौन करता है? लोकसभा स्पीकर करता है। अगला है कि लोकसभा के अध्यक्ष या उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में लोकसभा की अध्यक्षता कौन करता है? तो इसकी करता है लोकसभा का जो उसमें वरिष्ठ रहता है वही करता है। लोकसभा का वरिष्ठ सदस्य जो है वो लोकसभा की अध्यक्षता करता है। अगला क्वेश्चन है कि राष्ट्रमंडल अध्यक्ष अध्यक्षों के सम्मेलन का पदेन महासचिव कौन होता है? तो ये होता है लोकसभा महासचिव होते हैं। कौन होते हैं? लोकसभा के महासचिव होते हैं। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का अभिरक्षक किसे कहा जाता है? तो लोकसभा अध्यक्ष को कहा जाता है। किसे कहा जाता है? लोकसभा अध्यक्ष को कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा में कोरम यानी गणपूर्ति पूरा करने के लिए कम से कम कितने सदस्यों की जरूरत होती है? तो वो होती है लोकसभा के कुल सदस्यों का एक बटा दस भाग। कितना होता है? एक बटा दस भाग।
अगला क्वेश्चन है उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित लोकसभा में सीटों का आवंटन किस वर्ष तक यथावत रहेगा? तो ये रहेगा 2026 तक। कब तक? 2026 तक रहेगा। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो। जब राष्ट्रीय आपातकाल लागू हो तो लोकसभा का कार्यकाल एक वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का सामान्यतः कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो ये होता है पाँच वर्ष का है। अगला क्वेश्चन है कि लोकसभा के बैठक की अंतिम तिथि तथा दूसरी बैठक की प्रथम तिथि के बीच कितने समय से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए? तो ये छः माह से अधिक नहीं होना चाहिए। कितने माह से? छः माह से अधिक नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य का लोकसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व है? तो वो है कहाँ? उत्तर प्रदेश का। किसका? उत्तर प्रदेश का है। अगला क्वेश्चन है, भारत में क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? तो वो है लद्दाख। यहाँ जम्मू कश्मीर का कौन है? लद्दाख है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा का जनक किसे माना जाता है? तो वो माना जाता है जीवी मावलंकर को माना जाता है। लोकसभा का जनक जो है वो जीवी मावलंकर को माना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे जीवी मावलंकर थे। कौन थे? जीवी मावलंकर थे। अगला क्वेश्चन है, भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो वो है मीरा कुमार है। भारत की प्रथम महिला लोकसभा अध्यक्ष कौन है? तो वो है मीरा कुमार है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो वो थे अनंत शयनम अपांगर। अनंत शयनम अपांगर थे। अगला क्वेश्चन है, किस लोकसभा अध्यक्ष के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था? तो ये लाया गया था के एस हेगड़े। के एस हेगड़े के समय में लाया गया था। के एस हेगड़े, के एस हेगड़े। अगला क्वेश्चन है, किस लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा? तो वो रहा है बलराम जाखड़। किसका? बलराम जाखड़ का जो है वो लोकसभा अध्यक्ष का कार्यकाल सबसे लंबा रहा है। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही रहने देते हैं, फिर अगले वीडियो में फिर मिलते हैं।